देश में अगले कुछ महीनों के अंदर लोकसभा का चुनाव होना है। इस चुनाव में तमाम राजनीतिक पार्टियां अपनी अपनी चुनावी रणनीति को दिखाएगी और यह जनता को विश्वास दिलाएगी कि आखिर वह कैसे जनता के हित में काम कर रही है। इसी कड़ी में बिहार की सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी राजद भी अब चुनावी मैदान में खुलकर सामने आई है। राजद की तरफ से पार्टी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के बेटे Tejashwi Yadav मैदान में उतरे हैं और Tejashwi Yadav का इस बार मैदान में उतरने का तरीका काफी अनोखा है। तेजस्वी इस बार janvishwas yatra पर निकले हैं और उनकी janvishwas yatra की शुरुआत कल मुजफ्फरपुर से हुआ और आज तेजस्वी जो है मोतिहारी जाएंगे, उसके बाद वह बेतिया में कार्यक्रम करेंगे और देर शाम गोपालगंज पहुंचेंगे। गोपालगंज में अपने janvishwas yatra के जरिए लोगों को संबोधित करेंगे और बताएंगे कि सत्रह महीनों के कार्यकाल में उन्होंने किस तरह से काम किया, किस तरह से युवाओं के लिए काम किया, किस तरह से बिहार के जनता के लिए काम किया और बिहार के हर एक तबके के लिए किस तरह से उन्होंने काम किया है और क्या-क्या उनका जो है वो काम है और कैसे वह जनता के बीच जाएंगे और जनता से विश्वास लेंगे, यह देखने वाली बात होगी। लेकिन तेजस्वी ने जिस तरह से कल विपक्ष को आड़े हाथ लिया और विपक्ष की तरफ से जो आरोप लगाया जाता है कि राजद सिर्फ एम बाई समीकरण पर ध्यान रखती है, उन सारे समीकरण को और अपने पार्टी पर लग रहे धब्बे को तेजस्वी ने जिस तरह से साफ किया है और जिस तरह से तेजस्वी ने नए फॉर्मूले का इजाद किया है, उससे विपक्ष में बैठी पार्टियों को मुश्किलें बढ़ने वाली है। विपक्ष में बैठी पार्टियां लगातार यह सोच रणनीति बनाने में जुटी हुई है कि आखिर तेजस्वी के इस फॉर्मूले का कार्ड कैसे तैयार किया जाए, क्योंकि तेजस्वी ने कहा है कि राजद ना सिर्फ my ki parti है बल्कि baap की भी पार्टी है। हालांकि तेजस्वी का यह बात लालू यादव को लेकर नहीं था, बल्कि तेजस्वी ने ये जो माई और बाप का है ये फॉर्मूले पे बात कही है। और तेजस्वी ने कहा है कि माई मतलब एम बाई समीकरण, मुस्लिम और यादव समीकरण की पार्टी सिर्फ राजद अब नहीं रही, बल्कि राजद जो है कंप्लीट पूरी जो है बिरादरी, जाति, धर्म और समुदाय पे बात करती है और इसलिए उन्होंने बाप का इस्तेमाल किया। बाप मतलब उन्होंने कहा बी से बहुजन यानी कि पिछड़ा समाज, ए से अगड़ा यानी कि सवर्ण समाज और ए से आधी आबादी, मतलब कि महिलाओं की जो बिहार में आधी आबादी की बात की जाती है, कहा जाता है कि बिहार में महिलाओं की आधी आबादी है, तो उन्होंने इसके लिए ए का इस्तेमाल किया और पी से उन्होंने पुअर मतलब गरीब, तो बिहार की बेरोजगारी और दलित के साथ साथ तमाम तबके के लोगों को तेजस्वी ने अपने साथ लेने की कोशिश की है। और तेजस्वी जब आज यात्रा पे निकले हैं तो वो बताने की कोशिश कर रहे हैं कि किस तरह से युवाओं को उन्होंने सत्रह महीने के अंदर रोजगार देने का काम किया। तेजस्वी जिस तरह से पिछली बार यात्रा पे निकले थे तो उन्होंने कहा था कि हमारी सरकार बनेगी तो सबसे पहले रोजगार पे बात किया जाएगा और रोजगार दिया जाएगा, और तेजस्वी यही किया। और तेजस्वी ने अब जब यात्रा पे निकले हैं तो उन्होंने कहा कि मैं पिछले सत्रह महीनों के कार्यकाल में क्या कुछ किया हूं, जनता के बीच में वो जाऊंगा और बताऊंगा, जनता से विश्वास हासिल करूंगा। इसलिए इस कार्यक्रम का नाम janvishwas yatra दिया गया है। और तेजस्वी की इस यात्रा के आज दूसरे दिन वो जो है मोतिहारी जाएंगे, उसके बाद बेतिया और गोपालगंज में जाएंगे और वहां के युवाओं से, वहां के जनमत से, वहां के जन जनता से जाकर बताएंगे कि तेजस्वी आखिरकार क्यों जरूरी है बिहार के लिए, तेजस्वी की सरकार आनी यानी RJD की सरकार बिहार के लिए कैसे जरूरी है, बिहार के हित में तेजस्वी का क्या विजन है, तेजस्वी कैसे काम करेंगे आगे, अगर तेजस्वी मुख्यमंत्री बनते हैं तो उनका क्या-क्या एजेंडा रहेगा, वो तमाम चीजों को लेकर वो जनता के बीच जाएंगे। और जब वो जनता के बीच जाएंगे तो जाहिर सी बात है कि नीतीश कुमार और एनडीए गठबंधन की मुश्किलें बढ़ने वाली है, क्योंकि जिस तरह से तेजस्वी ने कल जो है वह तमाम चीजों को जनता के बीच बताया और बताया कि आखिरकार कैसे नीतीश कुमार ने उनसे अलग होने का फैसला किया और क्या वजह रही जो नीतीश कुमार उनसे अलग हो गए। जब तेजस्वी काम करने लगे तो नीतीश कुमार उनके काम से खुश नहीं हुए और उनको लगने लगा कि तेजस्वी हमसे अच्छा काम कर रहा है, इसलिए वो अलग हो गया, ऐसा Tejashwi Yadav ने कहा है। और आज फिर जब जनता के बीच जाएंगे तो वह तेजस्वी बताएंगे कि आखिर कैसे वह जरूरी है और जनता का विश्वास जीतने की पुरजोर कोशिश करेंगे।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.